हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल basic knowledge में। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं मस्त है, स्वस्थ हैं, पढ़ाई बहुत ही जबरदस्त कर रहे हैं। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए काफी महत्वपूर्ण होने वाला है, जितना सारे विद्यार्थी 10th का बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं। जी हाँ, क्योंकि आज हम लोग देखने वाले हैं धातु और अधातु में अंतर। एक ऐसा सवाल जो एग्जाम में हर एक बार पूछा जाता है और दोस्तों कभी कभी तीन नंबर में, कभी कभी पांच नंबर में और कभी कभी एक नंबर में पूछ जाता है धातु अधातु क्या है। तो चलिए देखते हैं आप लोग, इसमें नोट्स भी बहुत ही अच्छा मिलेगा। पांच मार्क्स का ये सवाल आ सकता है आप लोगों के बोर्ड एग्जाम में, तो बहुत महत्वपूर्ण होगा। और लैंग्वेज तो बहुत ही इजी लैंग्वेज में, मतलब एक बार देखोगे समझ में आ जाए, दिमाग में घुस जाएगा, लॉक कर लेना दिमाग को, ठीक है। तो चलो भाई शुरू करते हैं। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर देना इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए, अपने बोर्ड एग्जाम की तैयारी बहुत ही बढ़िया तरीके से करने के लिए। और हाँ, अभी तक मुझसे इंस्टाग्राम में नहीं जुड़े तो Description लिंक है, जल्दी से ज्वाइन हो जाओ। चलिए देखते हैं इसमें क्या क्या हम लोग आसान जवाब लेकर आए हैं। तो दोस्तों धातु यानी कि मेटल और अधातु यानी कि Non metal, ठीक है। देखिए सबसे पहला क्या है, धातुएं प्राय ठोस अवस्था में पाई जाती है, ठीक है। धातुएं हमेशा दोस्तों क्या मतलब प्राय ठोस अवस्था में पाई जाती है, बट अधातुएं तीनों अवस्था ठोस, द्रव और गैस अवस्था में पाई जाती है। ती, तीन, अब आपको पता है किसी पदार्थ का तीन अवस्था हो सकता है, ठोस हो सकता है या तो द्रव हो सकता है या फिर गैस हो सकता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक अपवाद होता है पारा। पारा जो होता है एक धातु है, बट ये रूम टेम्परेचर पे मतलब कमरे के तापमान पर ये द्रव अवस्था में पाई जाती है। लेकिन जो मैक्सिमम धातुएं होती है क्या होती है, ठोस अवस्था में पाई जाती है, ठीक है। और जो अधातुएं होती है वो तीनों अवस्था में रह सकता है, ठोस, द्रव, गैस कुछ भी पाया जाता है। नेक्स्ट क्या है, धातुएं विद्युत, धातुएं में, धातुओं में विद्युत और उष्मा का चालक होती है। धातुएं क्या, यहां पर मैं कर दो, धातुएं विद्युत और उष्मा का चालक होती है। यानी कि दोस्तों एक रॉड है, ठीक है, रॉड को, रॉड के एक इस एंड को, इस एंड को अगर आप आग में घुसा दोगे, इसमें अगर आग लगा दोगे, मतलब इसमें आग को गर्म करोगे तो ये भी गर्म हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उष्मा का सुचालक है, उष्मा इसमें पास कर रहा है, ठीक है, उष्मा ट्रेवल होकर यहाँ तक पहुंच जा रहा है, इस वजह से। और बहुत देर बाद अगर इसको छूओगे तो आपका हाथ भी जल सकता है, इतना ये गर्म हो जाएगा इधर इधर भी, ठीक है। तो इसका मतलब क्या पता चल रहा है कि धातु उष्मा का सुचालक, उष्मा मतलब क्या, गर्मी, आग में लग रखोगे तो इधर गर्म होगा तो ये भी गर्म हो जाएगा। सुचालक मतलब क्या, आपको हम बताया है क्या, जिसमें उष्मा का चालक उचालन होता, मतलब उष्मा उसमें बह सकता है, समझ रहे हो ना। अब धातुएं दोस्तों उष्मा के साथ साथ विद्युत का भी चालक होता है। विद्युत मतलब क्या, एक रॉड लेका लेना और बोर्ड में घुसा देना। भाई साहब कभी भी तक ऐसा गलती मत करना, ठीक है। बोर्ड में जो स्विच होता है ना, उसमें जो सॉकेट होता है उसमें अगर घुसा दोगे तो यार इतना जोर से करंट मारेगा, समझ सकते हो। तो बिल्कुल ये गलती कभी मत करना। मतलब इससे क्या पता चलेगा कि विद्युत का भी, करंट का भी सुचालक है, करंट भी इसमें आ सकता है। तो ये प्रैक्टिकल कभी करने मत जाना। हाँ, रॉड वाला गर्म में आग में घुसा के देख सकते हो, ऐसा ये भी होंगे बहुत कभी, बहुत कई बार आपका हाथ जल भी गया होगा किसी किसी का, ठीक है। अगर कोई ऐसा इंसिडेंट किसी के साथ हुआ है तो कमेंट करके बोलना। लेकिन इलेक्ट्रिक वाला कभी ऐसा मत करना कि भाई साहब एक पिन लिए या एक लोहे का किल लिए और उसको बोर्ड में घुसा दिए। भाई साहब कभी भी ऐसा गलती मत करना, करंट से मतलब बुरा हाल हो जाएगा आपका।
नेक्स्ट क्या, अधातुएं जो होता है विद्युत और उष्मा का चालक नहीं होते, ठीक उसका उल्टा, ठीक है। धातुएं विद्युत और उष्मा का चालक होती है, बट अधातुएं विद्युत और उष्मा का सुचालक नहीं होती। बट यहाँ पर दोस्तों ग्रेफाइट एक अपवाद है। ग्रेफाइट मतलब जो पेंसिल का लीड होता है ना, पेंसिल में देखे हो, वो करंट का चालक करता है, ठीक है, ये अपवाद है। अपवाद मतलब क्या, वो वो गुण नहीं दिखाता है। एक्चुअली अधातुएं जो होता है उष्मा और विद्युत का सुचालक नहीं होती है, लेकिन ग्रेफाइट होता है, ठीक है। तो अपवाद आप लिखो नहीं लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता है। नेक्स्ट पॉइंट है तीन नंबर, धातुओं में तन्यता का गुण पाया जाता है। तन्यता मतलब मतलब धातुओं का वह गुण जिसके कारण उसे पतली तार के रूप में खींचा जा सकता है। एक इतना बड़ा धातु है वो मशीन में आपको तार के रूप में खींच के लंबा कर देगा, ठीक है। तो इसी गुण को बोलते हैं तन्यता। लेकिन अधातुओं में दोस्तों तन्यता गुण गुण नहीं पाया जाता है, समझ रहे हो। धातु में तन्यता गुण पाया जाता है जबकि अधातु में तन्यता का गुण नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धातुओं में आघात वर्धता का गुण पाया जाता है। धातुओं में आघात वर्ध्यता का गुण पाया जाता है जबकि अधातुओं में आघात वर्ध्यता का गुण नहीं पाया जाता है, समझ रहे हो। धातुओं में आघात वर्ध्यता सर क्या होता है, आघात मतलब मारना, ठीक है, पतली चादर बना देना। तो धातुओं का वह गुण जिसके कारण उसको हथौड़े से पीट पीट कर पीट पीट कर ठम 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 मार के इसको पतली चादर बना देता है, तो इसी गुण को क्या बोलते हैं, आघात वर्ध्यता बोलते हैं। लेकिन अधातुओं में ऐसा गुण नहीं पाया जाता है, समझ रहे हो। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों हमारा क्या है कि सामान्यतया धातुओं के गलनांक और क्वथनांक उच्च होता है। अब लोहे को गलाओगे तो बहुत तापमान की जरूरत पड़ेगा ना, क्योंकि लोहा भाई बहुत हार्ड है, आप समझ रहे हो, उसको भट्टी में गलाना पड़ेगा, तो उसका गलनांक बहुत ज्यादा होता है, और जमाओगे तो भी जल्दी होता है, उसको ज्यादा चाहिए। तो गलनांक और क्वथनांक क्या होता है, गल, जल्दी गल, गलनांक क्या होता है, बहुत ज्यादा होता है, और क्वथनांक भी बहुत ज्यादा होता है। जबकि दोस्तों अधातुओं का क्या हुआ, गलनांक और क्वथनांक क्या होता है, निम्न होता है, मतलब गलनांक और क्वथनांक क्या होता है, कम होता है, ये जल्द ही गल जाता है, ठीक है, जल्दी ही क्या होता है, गल जाता है। अगला सवाल, सॉरी अगला पॉइंट है, प्राय धातुएं चमकीली होती है। धातु क्या होती है, चमकीली होती है, चमकदार होती है ना, सोना रूपा देख रही है, सोना चांदी, ठीक है, क्या होता है, चमकता है ना, लेकिन अधातुएं चमकीली नहीं होती है। लेकिन अपवाद यहाँ पर फिर से आ गया, क्या अपवाद आपका आ गया, ग्रेफाइट और आयोडीन, ठीक है, ग्रेफाइट और आयोडीन क्या है, चमकदार होती है, ठीक है। तो याद रखना धातुएं चमकीली होती है जबकि अधातुएं प्राय चमकदार नहीं होती है। और अगला पॉइंट है, प्राय धातुएं कठोर होती है जबकि दोस्तों अधातुएं क्या कठोर नहीं होती है। धातुएं कठोर होती है, अपवाद है पोटेशियम और सोडियम, ये कठोर नहीं होता, ये बहुत ही नरम, इसको चाकू से भी काट सकते हो। इसलिए कभी कभी पूछा भी जाता है कि एक ऐसे धातु का नाम बताओ जिसको आप चाकू से काट सकते हो, तो सोडियम बोल सकते हो, पोटेशियम भी बोल सकते हो, सोडियम लिख देना, ठीक है। एक ऐसे धातु का नाम लिखना है जो चाकू से काट सकते हो, आप चाकू से काट सकते हो, कठोर कहाँ से हुआ, ठीक है। लेकिन धातुएं प्राय कठोर होती है, लोहा ले लो, सोना ले लो, तांबा ले लो, पीतल ले लो, पीतल तो आपका ही हो गया, क्या बोलता है, अलॉय हो गया, एल्युमिनियम ले लो, ये सारे क्या बहुत ही कठोर होती है, चाकू से काट सकते हो क्या, या चाकू टूट जाएगा। लेकिन यहाँ पर सोडियम और पोटेशियम धातु है, लेकिन उसको चाकू से काट सकते हो, ये अपवाद है। प्राय अधातुएं कठोर नहीं होती है, लेकिन अधातुएं क्या होती है, कठोर नहीं होती है। लेकिन एक अपवाद है दोस्तों, हीरा। हीरा समझ लो प्रकृति का सबसे कठोर पदार्थ है, मतलब ये कितना कठोर है समझ रहे हो, बहुत कठोर पदार्थ है हीरा।
हम्म, तो ये चीज हो गया। और अंतिम पॉइंट दोस्तों हम लोग का क्या है, धातुएं सोनोरस होती है जबकि अधातुएं सोनोरस नहीं होती है। सर सोनोरस मतलब क्या होता है? सोनोरस मतलब सर किसका रस होता है? आंख का रस होता है क्या? नहीं भाई साहब, सोनोरस मतलब होता है जब धातु को किसी चीज से आप ठोकोगे तो टन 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 की आवाज आएगा, तो उसी को बोलता है सोनोरस, समझ रहे हो? तो धातु में होती है, अधातु में ऐसा होता है क्या? नहीं। अब स्कूल में पढ़े होंगे ना हम लोग दोस्तों, स्कूल में जब पढ़ते थे, मिडिल स्कूल में मुझे याद है एक उस वक्त क्या घंटी होता था, मतलब घंटी टंगा हुआ रहता था लोहे से लागा उसको मारा था टंग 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 टंग, तो वो आवाज सुनकर इतना खुशी होता था ना, क्योंकि छुट्टी का घंटी होता था वो, तो वही टन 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 जो टन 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 आवाज जो बजता है ना वही सोनोरस होता है, ठीक है। तो धातु ये सोनोरस होती है, धातु में आवाज होता है टन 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 की, लेकिन अधातुएं सोनोरस नहीं होती है, अधातुओं को पीटने पर टन टन की आवाज नहीं आएगी। ये था दोस्तों आठ पॉइंट। लेकिन मैं बता दूं दोस्तों ये सारे जितने आपका भौतिक गुणधर्म है, भौतिक अंतर है, भौतिक गुणों में अंतर है धातु का, रासायनिक गुणों में नहीं है। तो अगर भौतिक गुणों में अंतर पूछा तो आप इसको आराम से लिख देना, पांच नंबर भाई साहब मिल जाएगा। और अगर कुछ नहीं बोलता है कि बस ये बोलता है कि धातु और अधातु में अंतर बताओ, तो आराम से लिख सकते हैं उसको। हाँ, लेकिन अगर क्वेश्चन में ये बोल दे कि धातु और अधातु में रासायनिक गुणधर्म बताओ, रासायनिक अंतर बताओ, ठीक है, तब आप ये नहीं लिख सकते हो, तब कुछ और होगा। तब कमेंट करके बोलना रासायनिक वाला चाहते हो या नहीं, तो मैं उसको भी ला दूंगा और इसी प्रकार समझा दूंगा, ठीक है। और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बोलना, और इस प्रकार के और वीडियो चाहते हो तो कमेंट करके वो भी बोलना। चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब जरूर कर देना इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए, और बोर्ड एग्जाम की तैयारी बहुत ही धाकड़ तरीके से करने के लिए। बोर्ड एग्जाम में समय बहुत कम बचा हुआ है और ये सवाल काफी महत्वपूर्ण है, इसलिए मैंने आप लोग बता दिया। और भी ऐसे बहुत सारे सवाल आएंगे, ठीक है, आप लोगों का पूरा सवालों का सीरीज आएगा, मैराथन आएगा, और सबसे बड़ी चीज महातांडव वीडियो आप लोगों के लिए आएगा। बस उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। मेरी सारे शुभकामनाएं आप सभी के साथ है। Love you all, thank you, love you दोस्तों। अभी के लिए इतना है, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही। तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।